Hello guys, welcome back my YouTube channel piping and mechanical Gyan. आज के इस video में जानने वाले हैं कि
floating head heat exchanger में कितने gasket use किए जाते हैं, how many gaskets are use in floating head heat exchanger, और floating head heat exchanger में gasket कहाँ कहाँ लगाए जाते हैं या यूज किए जाते हैं। अगर आप heat exchanger क्या होता है, heat exchanger कितने प्रकार का होता है और heat exchanger में कौन कौन से पार्ट्स होते हैं, उनका नाम क्या होता है, ये वाला मेरे video नहीं देखे हैं तो प्ले लिस्ट या डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, जाकर देख सकते हैं। अगर आप जनरल फिटर, mechanical fitter या mechanical technician, mechanical foreman या सुपरवाइजर या मैकेनिकल इंजीनियर हैं तो interview के दौरान अक्सर ये क्वेश्चन पूछ ही लिया जाता है कि floating head heat exchanger में कितने gasket लगाए जाते हैं और कहाँ कहाँ लगाए जाते हैं। तो चलिए जानते हैं। यह है floating head heat exchanger. अगर floating head heat exchanger में फ्रंट साइड यानी कि जिधर से ट्यूब बंडल को रिमूव और इंसर्ट किया जाता है उस साइड अगर चैनल हेड लगा होगा तो तीन gasket यूज होता है, और यदि चैनल हेड के जगह पर डिस्ट्रीब्यूटर लगा होगा तो दो gasket यूज होता है। अब floating head heat exchanger में बैक साइड यानी कि जिधर floating head लगा होता है उस साइड की बात करें तो उस साइड दो gasket यूज किए जाते हैं। इस प्रकार एक floating head heat exchanger में अगर चैनल हेड लगा होगा तो टोटल पाँच gasket यूज होते हैं, और यदि चैनल हेड के जगह पर डिस्ट्रीब्यूटर लगा होगा तो टोटल चार gasket यूज होते हैं। अब जानते हैं gasket कहाँ कहाँ लगाए जाते हैं। सबसे पहला gasket ट्यूब बंडल को जब सेल के अंदर इंसर्ट किया जाता है तो ट्यूब बंडल के अंदर gasket को डाल दिया जाता है। ट्यूब बंडल को डालते समय खास ध्यान रखा जाता है कि gasket डैमेज ना हो। जो पहला gasket लगाया जाता है वो ट्यूब बंडल और सेल के बीच में यहाँ जाकर फिक्स हो जाता है। दूसरा gasket चैनल हेड और ट्यूब शीट के बीच में लगेगा, और यदि चैनल हेड के जगह पर डिस्ट्रीब्यूटर लगा होगा तो डिस्ट्रीब्यूटर और ट्यूब शीट के बीच में लगेगा। और तीसरा gasket चैनल कवर और चैनल हेड में यहाँ लगता है। ये तीन gasket फ्रंट साइड यानी कि आगे के तरफ का हो गया। अब बात करते हैं बैक साइड यानी कि जिधर floating head लगा होता है तो चौथा gasket floating head और ट्यूब शीट के बीच में यहाँ लगता है, और पांचवा gasket बैक कवर और सेल के बीच में लगता है। इस प्रकार फ्रंट साइड में तीन और बैक साइड में दो, तो कुल मिलाकर पांच gasket लगते हैं एक floating head heat exchanger में। मुझे आशा नहीं बल्कि पूर्ण विश्वास है कि एक video के माध्यम से आपको समझ में आ गया होगा कि एक floating head heat exchanger में कितने gasket यूज किए जाते हैं और कहाँ कहाँ यूज किए जाते हैं। नेक्स्ट video में मैं बताऊंगा कि फिक्स ट्यूब heat exchanger और u tube heat exchanger में कितने gasket यूज किए जाते हैं और कहाँ कहाँ यूज किए जाते हैं।